आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, there is a question given. If the sum of number of sides and diagonals of a polygon is 78, then the number of diagonals is equals to क्या होगा? ठीक है गाइज, अपने को क्या गिवन है ना यहाँ पर कि सम ऑफ द sides यानी sides एंड diagonals का जो सम है वो अपने को 78 के इक्वल गिवन है। तो अपने को नंबर ऑफ diagonals बताने हैं कि कितने होंगे। ठीक है, तो गाइज हम लोग जानते हैं कि अगर आपका क्या हो ना कि एक polygon हो जिसके अगर आपके साइड क्या हो, अगर आपके साइड इसके एन हो, देन यहाँ पर जो आपके नंबर ऑफ जो diagonals होते हैं ना, नंबर ऑफ जो diagonals होते हैं वो आपका किसके इक्वल होता है, एन इंटू में n minus three by two के इक्वल होता है। ठीक है, तो यहाँ पर अपने को रिलेशन ये गिवन है कि सम ऑफ द sides यानी एन, ठीक है, एन एंड प्लस में जो डायगोनल है, sides प्लस diagonals की जो सम है वो 78 के इक्वल अपने को गिवन है। ठीक है, तो यहाँ पर अपने को मालूम है कि d is equal to में आपका n इंटू में n minus three by two के इक्वल है। तो अपने को नंबर ऑफ diagonals यानी इस d की वैल्यू बतानी है। तो n को हम लोग क्या करते हैं ना कि n इक्वल टू में 78 माइनस का हम लोग d पुट कर सकते हैं। ठीक है, यानी यहाँ से देखें तो टू डी इक्वल टू में क्या हो जाएगा, n की वैल्यू 78 माइनस का d पुट कर दिए एंड इंटू में भी आपका क्या हो जाएगा 78 माइनस का d एंड माइनस का आपका क्या हो गया 3 हो गया। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो अपने को टू डी इक्वल टू में क्या मिल गया 78 माइनस का आपका क्या हो गया d एंड इंटू में अपने को देखें तो 78 एंड माइनस का 3 यानी 75 एंड माइनस का आपका क्या हो गया d हो गया। ठीक है, अब गाइज इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग आगे सॉल्व करेंगे यानी मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, तो अपने को यहाँ पर क्या मिल जाएगा, अपने को यहाँ पर टू डी इक्वल टू में क्या हो गया, अब यहाँ से देखें तो ये 78 को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो 78 इंटू में क्या हो जाएगा आपका 75 यानी आपका 5850 के इक्वल हो गया, माइनस का आपका 78 इंटू में d यानी 78 d हो गया, माइनस का ये d को अब इससे मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों से तो ये आपका माइनस का 75 d हो गया एंड माइनस माइनस प्लस का आपका क्या हो गया d स्क्वायर हो गया। ठीक है, अब इसको आगे सॉल्व करें तो ये आपका d स्क्वायर हो गया। ठीक है, एंड यहाँ से माइनस का अब अगर हम लोग देखें तो आपका क्या है 78d है एंड माइनस का आपका क्या है 75d जो कि आपका माइनस का 153d हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर देखें तो ये आपका जो प्लस का जो टू डी था वो इस साइड आएगा तो माइनस का टू डी हो जाएगा एंड प्लस में अपने को क्या मिल गया five eight five zero is equal to में क्या हो जाएगा 0। ठीक है, अब इसको हम लोग आगे सॉल्व करें तो अपने को डी स्क्वायर की फाइनली जो वैल्यू मिल गई, डी स्क्वायर माइनस का अपने को क्या मिल गया 155 डी मिल गया एंड प्लस में अपने को क्या मिल गया five eight five zero and is equal to में अपने को क्या मिल गया 0 मिल गया। अब ये क्वाड्रेटिक हो गया, इसको हम लोग आगे सॉल्व करेंगे बाई फैक्टराइजेशन मेथड। ठीक है, यानी डी स्क्वायर ये जो माइनस का 155 डी था ना उसको हम लोग ब्रेक करते हैं माइनस का 90 डी एंड माइनस का फाइव डी में एंड प्लस में आपका क्या है, प्लस में आपका five eight five zero is equal to में आपका क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर करेंगे गाइज क्या, अब हम लोग यहाँ पर कॉमन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें ना तो इन दोनों में से हम लोग क्या करते हैं, d अगर कॉमन ले लें तो इंटू में आपका क्या आ गया, d माइनस का 90 एंड इन दोनों में से हम लोग क्या करेंगे कि माइनस का 65 अगर कॉमन ले लें तो इंटू में आपका d माइनस का 90 इज इक्वल टू में अपने को क्या मिल गया, ज़ीरो मिल गया, ठीक है। अब क्या करेंगे कि इन दोनों में से क्या करेंगे, d माइनस का 90 हम लोग कॉमन लेंगे तो इंटू में आपका क्या हो जाएगा, d माइनस का 65 एंड इज इक्वल टू में ज़ीरो। अब इन दोनों को बारी बारी से ज़ीरो के इक्वल करेंगे तो एक अपने को डायगोनल क्या मिल गया 90 एंड दूसरा आपका क्या हो गया 65, यानी ये आपका 65 एंड ये 90, ये दोनों आपके क्या हो गए, नंबर ऑफ डायगोनल्स हो गए, ठीक है। और यही आपका फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।